हाय फ्रेंड्स, तो आज हम आपके लिए ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जो आप लोग को बेहद पसंद आएगी। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा सामग्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसे गेहूं के आटे से बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो आइए बिना देर किए हुए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें पत्ता गोभी ले लेना है। इसके बाद इसे हमें ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है। आप चाहें तो इसे ग्रेटर की मदद से ग्रेट भी कर सकते हैं। बस हमें पत्ता गोभी को बहुत ज़्यादा बारीक कर लेना है। इसके बाद एक शिमला मिर्च ले लेंगे। इसे भी हमें बहुत ज़्यादा बारीक कट कर लेना है। अब इसे हम इसी पत्ते गोभी में ऐड कर देंगे। जितना हो सके उतना बारीक कट करके हम ऐड करें। यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ की प्याज लिए हैं। इसे भी हमें बारीक कट करके ऐड कर लेना है। इसके बाद एक बड़ी साइज़ की हम गाजर ले लेंगे। इसे भी हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके ऐड कर देंगे। ऊपर से हमें नमक ऐड कर देना है। यहाँ पर हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इसके बाद इन सारी सामग्री को हमें अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि नमक पूरे सब्जियों में मिल जाए। नमक ऐड करने से सब्जियाँ पानी रिलीज़ करने लगती हैं। इसे हम थोड़ी देर तक ढक्कन लगाकर साइड कर देंगे ताकि इसमें का जितना पानी हो सब निकल जाए। इसके बाद एक मलमल का कपड़ा ले लेते हैं, उस पर हमें सब्जियों को रख देना है। इस तरह से हम सारी सब्जियों को पलट देंगे, थोड़ा सावधानी पूर्वक रखें। सारी सब्जियों को हमें पलट देने के बाद चारों तरफ से हमें कपड़े को उठा लेना है। उठाकर हमें इसकी पोटली बना देनी है। इसी तरह से चारों तरफ से मोड़ते हुए कपड़े की हम एक अच्छी सी पोटली बना लेंगे। पोटली को हम राउंड करते हुए इसके सारे पानी को हम निकाल देंगे। इस तरह से प्रेस करते हुए सारे पानी को हम निकाल देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सब्जियों से कितना ज़्यादा पानी निकल रहा है। इस पानी को हमें फेंकना नहीं है, इसे हम आटे को गूनेंगे। अब इसे एक बाउल में हमें निकाल लेना है। बिल्कुल ये ड्राई ड्राई सा हो जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी पानी की मात्रा नहीं है। अब इसमें हमें और भी सामग्री को ऐड करना है। यहाँ पर तीन बारीक कटी हुई हम हरी मिर्च को ऐड करेंगे। आप अपने तीखे के अनुसार हरी मिर्च को ऐड करें। इसके बाद एक इंच का टुकड़ा बारीक कटा हुआ अदरक का हम ऐड कर देंगे। अब इसी स्टेप पर हम आधे चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच के बराबर हमें हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। इससे थोड़ा कलर चेंज हो जाता है, अच्छा लगता है देखने में। इसके बाद इसी स्टेप पर हमें आधे चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा पाउडर ऐड कर देना है।
आधे चम्मच के बराबर हमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। लाल मिर्च को आप अपने तीखे के अनुसार ऐड कर सकते हैं, इसे घटा बढ़ा सकते हैं। आपको जितना तीखा पसंद है इसी हिसाब से ले सकते हैं। अब थोड़ी सी हमें यानी कि एक चौथाई चम्मच के बराबर हमें काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देना है। लास्ट में हमें धनिया पत्ती ऐड कर देना है। बारीक कटी हुई हम धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें पुदीन हरा के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सारी सामग्री को हमें अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि सारे मसाले, नमक सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ। अब इसी स्टेप पर हमें लास्ट में चाट मसाला ऐड कर देना है। आधे चम्मच के बराबर हम चाट मसाला ऐड कर देंगे। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। लास्ट में हमें एक क्यूब के बराबर बटर ऐड कर देना है। इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब इन सारी सामग्री को हमें मिला देना है। इसे साइड करके अब एक बाउल में हम आटा लेंगे। यहाँ पर हम लगभग तीन बड़े चम्मच के बराबर आटा ले लेंगे। अब इसमें हमें काला तिल ऐड कर देना है। आधे चम्मच से थोड़ा सा कम हम काला तिल ऐड कर देंगे। अगर आपके पास मैदा हो तो आप मैदे से भी बना सकते हैं। यहाँ पर हम हेल्दी बनाने के लिए आटे से बना रहे हैं। अब लास्ट में हमें तीन पिंच के बराबर अजवाइन ऐड कर देना है। इसे हम ज़रूर ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब लास्ट में हमें नमक ऐड कर देना है। याद रखें कि हमने स्टफिंग में भी नमक ऐड किया है। अब हम सब्जियों वाले पानी से आटे को गूंद लेंगे। एक अच्छा सा डो हम गूंद कर तैयार कर लेंगे। अब इसमें हमें लगभग दो चम्मच के बराबर ऑयल ऐड कर देना है। यहाँ पर हम रिफाइंड ऑयल लिए हैं। इससे आटा थोड़ा सा मुलायम होता है। आटे को हम थोड़ी देर तक गूंद कर अच्छा सा एक मुलायम डो हमें रेडी कर लेना है। अब इसे हमें एक लंबा सा रोल बनाकर तैयार कर लेना है। अब चाकू की सहायता से इसे एकदम समान भाग में कट कर लेना है। इससे रेसिपी बनाने में थोड़ी आसानी होती है, जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अब एक एक पीस निकालते हुए हम इसकी गोलियाँ बना लेंगे। गोलियों को बनाकर हमें इसे बेल लेना है। हल्का सा प्रेस करते हुए हम इसे बेल लेंगे। अगर इसे बेलने में आप लोगों को प्रॉब्लम होती है तो थोड़े से आटे का पाउडर लेकर आप इसे लगाकर बेल सकते हैं। इसे हमें बिल्कुल राउंड शेप में बनाना है। इसके बाद साइड साइड वाले भाग को हम कट कर लेंगे। चाकू की सहायता से हम इसकी कटिंग कर लेंगे और एक चौकोर सा शेप दे लेंगे। किनारे को जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम निकाल लेते हैं। इसके बाद लगभग एक एक चम्मच के बराबर हमें स्टफिंग फील कर देनी है। आप इसमें एक एक चम्मच के बराबर स्टफिंग को फील कर लें। थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे रख दें।
इसके बाद हमें थोड़ा सा पानी ले लेना है। आप चाहें तो फ्रेश पानी भी ले सकते हैं। मेरे पास सब्जियों का पानी बचा है तो उसे हम ले लेते हैं। इस तरह से चारों तरफ से हमें ग्लू लगा देना है ताकि ये चिपक जाएं। इसी तरह से चिपकाते हुए थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसका हम एक शेप तैयार कर लेंगे। इसी तरह से स्टफिंग को फिल करते हुए सारे नाश्ते को रेडी कर लेना है। इसके बाद स्टोव पर हमें पात्रा बनाने वाली कढ़ाई रख देनी है। उस पर हम ऑयल की ग्रीसिंग कर देंगे। इसके बाद एक एक नाश्ते को हमें इस तरह से रख देना है। सारे नाश्ते को हम रख कर इसे ढक देंगे। यहाँ पर हमने नीचे पानी रखा है। जिस तरह से आप पात्रा बनाते हैं सेम उसी प्रोसेस में इसे बनाना है।
इसे हम।
हम पंद्रह मिनट तक पका लेंगे। इसके बाद इसे ओपन करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये पक चुका है। अब इसी स्टेप पर हमें फ्लेम को ऑफ कर देना है। लगभग इसे हमें पंद्रह मिनट तक पकाना है। आप जब भी पकाएं पंद्रह मिनट से कम नहीं पकाएं। अब एक प्लेट में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं, तब तक ये ठंडा हो जाएगा। अब स्टोव पर फिर से हम एक फ्राई पैन रखेंगे। इसमें लगभग एक बड़े चम्मच के बराबर हमें ऑयल ऐड कर देना है। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब एक एक करके सारे नाश्ते को हमें ऐड कर देना है। इसे हमें शैलो फ्राई करना है। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मीडियम टू लो फ्लेम करते हुए इसे हमें धीरे-धीरे फ्राई कर लेना है। जब एक तरफ से ये ब्राउन हो जाए तब इसे हमें दूसरी तरफ के लिए पलट देना है। एक एक करके सारे नाश्ते को हम दूसरी तरफ के लिए पलट देंगे ताकि ये दूसरी तरफ भी अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं। इसे फ्राई करने में दो या तीन मिनट लग सकते हैं। आप इसे फ्राई करने में बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। जब ये दोनों तरफ से फ्राई हो जाएं, इस तरह से दिखने लगे, तब आप समझ जाएं कि फ्राई हो चुके हैं। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके तीखी और मीठी चटनी के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।